नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं News4Nation. प्यार और प्यार की कहानियां तो आपने कई देखी सुनी होंगी, उस पर कई फिल्में हैं, लेकिन bihar और Jharkhand की एक ऐसी लव स्टोरी है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। कहानी में कुछ ऐसा है कि परिवार Loan लेता है, Loan चुका नहीं पाता है, तो वसूली के लिए जो एजेंट है वो पहुंचता है और उसके बाद घर में मौजूद लड़की को उस एजेंट से हो जाता है प्यार, और कैसे Loan ना चुकाने की वजह से पहुंच रहे दरवाजे पर एक शख्स के साथ घर की लड़की हो जाती है फरार। बताते हैं पूरी खबर। एक लड़की को Loan की रिकवरी के लिए घर आने वाले एजेंट से प्यार हो गया। दोनों Jharkhand से भागकर Patna के फुलवारी शरीफ पहुंचे। छः महीने तक साथ रहने के बाद लड़के ने शादी से इनकार किया तो लड़की ने इसकी सूचना थाने को दे दी। फुलवारी शरीफ थाने की पहल पर दोनों की शादी प्रखंड परिसर स्थित मंदिर में करा दी गई। शादी के बाद दोनों खुशी खुशी अपने घर Jharkhand को लौट गए। रामगढ़ के हजारीबाग के रहने वाले रितु कुमारी की मां ने कुछ साल पहले Loan लिया था। Loan चुकता नहीं कर पाने की स्थिति में रिकवरी एजेंट बराबर उनके घर आने लगा। इस बीच रितु को रिकवरी एजेंट अमर कुमार सिंह, जो Jharkhand के बाराडीह का रहने वाला है, से प्यार हो जाता है। दोनों वहां से भागकर फुलवारी शरीफ में किराए का मकान लेकर लिव इन रिलेशन में रहना शुरू कर देते हैं। इस बीच अमर सिंह ने शादी करने से इनकार कर दिया। दोनों के बीच इस बात को लेकर विवाद शुरू हो गया। इस बात की भनक मोहल्ले के कुछ लोगों को लगी। इसके बाद लोगों और लड़की ने इसकी जानकारी फुलवारी शरीफ थाने को दी। सूचना मिलते ही पुलिस दोनों युगल प्रेमी को थाने ले आई। पूछताछ में लड़की ने पुलिस को मामले की पूरी जानकारी दी। इसके बाद पुलिस ने दोनों की शादी उसकी मर्जी से शिव मंदिर में करा दी। पुलिस के सामने ही लड़का लड़की ने एक दूसरे को वरमाला पहनाई। फुलवारी शरीफ के थाना प्रभारी रफीउल रहमान के मुताबिक जो सूचना मिली थी उसके मुताबिक लगभग छः महीने तक दोनों पति पत्नी की तरह रह रहे थे। लड़की ने शादी करने से आखिरी वक्त में इनकार किया तो लड़की ने इस बात की सूचना थाने को दी, जिसके बाद थाने और पुलिस की मौजूदगी में जो है इन दोनों ने शादी की। तो कहानी है Jharkhand के रामगढ़ की, जहां पर जो रितु कुमारी हैं उनके माँ की तरफ से एक Loan लिया गया था बैंक से, और जब वो Loan नहीं चुका पा रही थी तो रिकवरी एजेंट लगातार उनके घर पर पहुंच रहा था, जिसका नाम अमर कुमार था। अमर जब उनके घर पे पहुंच रहा था तब उसी बीच रितु जो है उससे उसकी आंखें चार होती हैं, दोनों में प्यार हो जाता है। दोनों परिवार वालों को बिना बताए वहाँ से भाग करके Patna के फुलवारी शरीफ यानी Jharkhand से Patna पहुंचते हैं और यहाँ पे रह रहे थे। छः महीने तक ये सब कुछ हुआ और उसके बाद जो है लड़के ने यानी कि अमर ने रितु से शादी से इनकार कर दिया, जिसके बाद मामला पुलिस के पास पहुंचा और जब पुलिस के पास पहुंचा तो पुलिस ने दोनों की सहमति के बाद दोनों की शादी करवा दी। हालांकि अमर ने शादी से इनकार क्यों किया ये स्पष्ट नहीं है, लेकिन रितु हर कीमत पर अमर के साथ ही रहना चाह रही थी। उसने शिकायत में ही कहा था कि उस वो इसके साथ शादी करने के लिए भागकर आई थी और पिछले छः महीने के करीब वक्त तक जो है ये दोनों पति पत्नी के तौर पर ही रह रहे थे, लिहाजा इन वो इससे शादी करना चाहती है। पुलिस ने समझाया बुझाया, तब जाकर के अमर भी तैयार हो गया, शादी हो गई। और शादी होने के बाद अब ये दो लोग जो हैं वापस अपने जो नेटिव टाउन है वहाँ पहुँच गए, यानी कि Jharkhand के रामगढ़, और वहाँ पे परिवार वालों के साथ हैं। तो ये प्रेम कहानी थोड़ी अलग सी थी। दरअसल इस पूरी कहानी के पीछे आ, कुछ यही था कि एक माँ ने Loan लिया, चुका नहीं पाई तो बेटी सामने होती थी और जो रिकवरी एजेंट होता था वो लगातार पैसे की रिकवरी के लिए दबाव बनाता था और इसी बीच में इन दोनों को प्यार होता है और परिवार की मर्जी के खिलाफ ये जोड़ा भाग करके Patna के, जो कि bihar की राजधानी है, वहाँ के फुलवारी शरीफ के एक किराए के मकान में रह रहा था। छः महीने तक ये सब कुछ चला, लेकिन अचानक से जब लड़के ने शादी से इनकार किया तब लड़की ने इस बात की शिकायत थाने को दी और उसके बाद इन दोनों को समझा बुझा करके इन दोनों की शादी हो गई। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।